Hello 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 and welcome back. नमस्कार, तो कैसे हैं आप सभी लोग? ये वीडियो उन सभी के लिए है जो neet 2026 में फर्स्ट अटेम्प्ट में अपनी सीट हासिल करना चाहते हैं, एक अच्छे मेडिकल कॉलेज में पहुंचना चाहते हैं। तो बातों को ध्यान से देखना, काफी डिटेल्ड बात करूंगा, काफी अनबायस्ड बातें करूंगा, काफी चीजों को कंपेयर करूंगा। कुछ चीजें हो सकता है आपको अच्छी लगे, कुछ चीजें बुरी लगे, कुछ चीजों से आप सहमत हो, कुछ चीजों पे आप सहमत ना हो। मुझे जरूर बताना कमेंट सेक्शन में कि आपको ये डिस्कशन कैसा लगा और आपके क्या ओपिनियन है उन सभी बातों पे। तो आइए शुरुआत करते हैं इस डिटेल्ड डिस्कशन की। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, आपकी किस तरह की प्लानिंग्स होनी चाहिए और आपको सबसे पहले क्या करना है, उसके बाद क्या करना है और उसके बाद क्या करना है। सबसे पहली स्टेप आपके सामने होनी चाहिए, decide your mode of study. भाई सबसे पहले तुम लोग ये डिसाइड करो कि आप लोग जो है तैयारी कैसे करने वाले हो। क्या ये तैयारी ऑनलाइन होने वाली है या ऑफलाइन होने वाली है? ऑनलाइन करने के क्या फायदे हैं, ऑफलाइन करने के क्या फायदे हैं, ये आपको पता होने चाहिए। ऑनलाइन ऑफलाइन के नुकसान क्या है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। बहुत ज्यादा डिटेल्ड मैं ऑनलाइन ऑफलाइन के डिबेट में नहीं करूंगा, लेकिन मैं कुछ की पॉइंट्स बताऊंगा जो कि एक स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आपको रियलाइज करना, सोचना, समझना जरूरी है। सबसे पहली बात होती है कनेक्ट। आपको ये देखना होगा, आपको ये समझना होगा कि किस मोड ऑफ कम्युनिकेशन में, किस मोड ऑफ टीचिंग में, किस मोड ऑफ स्टडिंग में आप ज्यादा कनेक्ट फील कर पाते हैं टीचर के साथ। क्योंकि ये कोई दो चार छह दिन या डेढ़ दो महीने की बात नहीं है, ये दो साल की बात है। जो टीचर होगा, he is not just your teacher, he और she is just not your teacher, वो आपके मार्गदर्शक होंगे, आपके मेंटोर होंगे, जो आपको academics and apart from academics किन बातों को फॉलो करना है, किन बातों को नहीं करना, उसका ट्रैक रखेंगे और आपको बार बार सही राह पे लेके जाएंगे। कई बार ऐसा होगा कि आप लोग लो फील करोगे, कई बार ऐसा होगा कि आप अपने काम से डिमोटिवेट होगे, कई बार ऐसा होगा कि आप गलत रास्ते पे जाओगे या कुछ गलत थॉट आपके दिमाग में आएंगे, तो उस समय पे ये टीचर्स होंगे जो आपको अपने सही राह पर लेके जाएंगे। So first of all you have to check that which mode of communication you feel better. अब आज के तारीख में ऑनलाइन में बच्चों को ट्रैक करना, उनके साथ कनेक्ट बिठाना बहुत आसान हो चुका है। जैसे कि आपने देखा ऐप में जब हमारी क्लासेस होती हैं तो हैंड रेज का फीचर है जिसमें स्टूडेंट डायरेक्टली टीचर से बात कर सकता है, one on one video communication कर सकता है। मेरे समय पे जब ऑफलाइन क्लास में मैं पढ़ता था, दो ढाई सौ तीन सौ बच्चे बैठे होते थे, वहां पे डाउट पूछने में काफी ज्यादा हेजिटेशन होता था। वहां पे डाउट पूछने में ये लगता था कि यार वो जो आगे कुछ मेरे दोस्त बैठे हैं वो क्या सोचेंगे, यार वो जो लड़की बैठी है उसके सामने अगर मैंने डाउट पूछ लिया तो वो तो हंसेगी, यार ये डाउट मुझे पूछना चाहिए या नहीं, ये तो सबको आता है, ये तो मुझे नहीं आता। ऐसी चीजें दिमाग में आती हैं जिसकी वजह से आप कभी उतना कनेक्ट टीचर के साथ नहीं बना पाते। उसके बाद एक और इरिटेटिंग चीज होती है कि ऑफलाइन क्लास में टीचर ने सवाल पूछा, बच्चे एकदम से हाथ उठा के बोले सर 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 ये सर ये, और टीचर उन्हीं लोगों पर ज्यादा ध्यान देते हैं और जो नॉर्मल एक एवरेज बच्चा होता है वो धीरे धीरे डिस्कनेक्टेड फील होता है। तो ये कुछ ड्रॉबैक्स हैं ऑनलाइन के जो मैंने फील किए अपनी पर्सनल कोचिंग में।
इसलिए मुझे अगर आप पूछोगे तो मुझे ऑनलाइन कोचिंग ज़्यादा अच्छी लगती है। मैंने शायद पीछे ऑनलाइन कह दिया, just a second, I repeat my statement. ये कुछ ड्रॉबैक्स थे ऑफलाइन कोचिंग के जो मैंने फील किए और इसलिए मुझको ऑनलाइन कोचिंग ज़्यादा बेहतर लगती है, क्योंकि इसमें देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है ना कि बच्चे का कैसा भी डाउट हो वो हेजिटेट नहीं करता है, क्योंकि उसके अंदर ये ये वाली फीलिंग ही नहीं है कि मुझे कोई जज कर रहा है, because no one knows. <laughs> है कि नहीं? सही बात बोल रहा हूँ। आप कहाँ बैठ के क्या डाउट पूछ रहे हो किसी को फर्क ही नहीं पड़ रहा है, आपका डाउट क्लियर होना चाहिए और वही सबसे इंपॉर्टेंट बात है। आपका और टीचर का कनेक्ट ज्यादा अच्छे से बन सकता है ऑनलाइन में अगर आपने इस फीचर को, इस प्लेटफॉर्म को ठीक तरह से यूज किया तो। दूसरी बात है टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट के लिए भी मैं ऑनलाइन को ज्यादा प्रेफरेंस दूंगा, क्योंकि ऑफलाइन की अगर मैं आपको मेरी खुद की पर्सनल स्केड्यूल बताऊं, जब मैं ग्यारहवीं क्लास में था तो मुझे सुबह सात बजे उठ के नहाना धोना तैयार होना पड़ता था, क्योंकि आठ बजे से स्कूल होता था, और साइकिल उठा के स्कूल जाना यानी बीस मिनट, फिर स्कूल से कोचिंग जाना यानी आधा घंटा, फिर कोचिंग से घर आना यानी वापस से आधे घंटे से पौन घंटा, मतलब दिन के दो ढाई घंटे तो मेरे सिर्फ ट्रैवल में बर्बाद होने वाले हैं, और कई बच्चों के लिए समय और भी ज़्यादा हो जाता है। और इस ट्रैवलिंग के साथ आता है एक्सर्शन, हम लोग एग्जॉस्ट हो जाते हैं। कई बार ऐसा होता था कि मैं सुबह से उठा हुआ हूँ और उसके बाद जब मैं दोपहर में साइकिल चला के कोचिंग जाता था तो कोचिंग की ठंडी ठंडी ऑफलाइन की एसी की हवा में मैं बैठता था और वहाँ पे मुझे इतनी बढ़िया वाली नींद आती थी कि पहला लेक्चर नींद में निकलता था। उसके बाद ब्रेक में स्टूडेंट से हम लोग पूछते थे दोस्तों से कि क्या पढ़ाया गया, क्या बातें हुई उस ब्रेक उस लेक्चर में। और ऐसा एक नहीं कईयों बार हुआ है। मेरे कई सारे टॉपिक सिर्फ इसलिए वीक रहे। और मेरा एक और बात बताता हूँ कि केमिस्ट्री मेरा सबसे वीक है। जे डबल ई में एक सौ बीस में से केमिस्ट्री में मेरे सत्रह मार्क्स आए, और उसका एक रीज़न ये भी था कि जो पहला लेक्चर होता था चार बजे वाला, चार बजे से साढ़े पाँच का लेक्चर, वो केमिस्ट्री का होता था, और मोस्टली मैं जाके वहाँ पे खा पी के सो जाता था। तो ऑनलाइन में आपको ये फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है कि आप अपने हिसाब से लेक्चर देख सकते हैं, आप अपने हिसाब से चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, आपके पास मल्टीपल टीचर्स हैं। ऑफलाइन में तो एक सेट ऑफ टीचर मिल गए, जमे नहीं जमे आपको उनसे ही पढ़ना है, अच्छे लग रहे हैं नहीं लग रहे हैं आपको उनसे ही पढ़ना है। ऑनलाइन में आज आपको इतनी पावर मिल चुकी है कि आप एक सेट ऑफ टीचर्स में से फिजिक्स उठा सकते हैं, एक टीम में से। फॉर एग्जाम्पल अगर अनअकैडमी की बात करूं तो स्पार्टन्स में से आपने बोल दिया कि यार मुझको फिजिक्स तो के के सर से पढ़ना है, बायो चानी मैम से पढ़ना है। केमिस्ट्री के लिए आपने कह दिया कि चलो ठीक है देखें कौन कौन है, आपने एस के सी सर को ले लिया, ए के एम सर को ले लिया, ठीक है, आपने आकांक्षा मैम से पढ़ लिया केमिस्ट्री। तो आपके पास एन नंबर ऑफ ऑप्शंस हैं और आप किसी से भी कोई भी टॉपिक कोई भी सब्जेक्ट पढ़ सकते हो। आपको हो सकता है कि एक टीचर से केमिस्ट्री का कोई टॉपिक समझ में नहीं आया, आप दूसरे टीचर से पढ़ लो। एन नंबर ऑफ चीजें आपके पास हैं। ओके, तीसरा पॉइंट फाइनेंस। अब ये देखो फाइनेंस इतनी इंपॉर्टेंट चीज है कि ऑफलाइन का एक दिन का जो फीस स्ट्रक्चर होता होगा एक दिन का, उतने में आपको यहाँ पे साल भर की बैच, साल भर का मटेरियल, साल भर के टेस्ट, साल भर की डीपीपी, सब कुछ मिल जाता है।
किसको कहते हैं यार? चार पांच हजार, छह हजार, दस हजार रुपए में भी अगर आपको मान लो कि दो साल का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है तो इससे बड़ी और क्या चीज होती है। ऑफलाइन में आज भी अगर मैं आपको किसी दूसरे शहर में कोई बच्चा जाके पढ़ना चाह रहा है तो उसका खर्चा बताऊं, सबसे पहले लिखना शुरू करो। कोटा अगर आप जाते हो, सबसे एक्सपेंसिव जगह, आई नेवर पर्सनली सजेस्ट कि आप इतनी कम एज में घर वालों का इतना पैसा खर्च करवाओ जब आपके पास इतने इजी और इतने क्वालिटी सब्सटीट्यूट्स हैं। और मैं बता रहा हूं कि दुनिया इसी पे शिफ्ट होने वाली है, वो कुछ ही चुनिंदा लोग हैं जो कि बेवकूफ बनेंगे इतना पैसा खर्च करके। आप लोग गिनना शुरू करना, एक बच्चा अगर अपने शहर से दूसरे शहर जाता है, किसी भी शहर एक्स वाई जेड, कोटा, दिल्ली, जयपुर, कहीं पे भी, सबसे पहले उसकी कोचिंग का आप गिन लो साल भर का एक से डेढ़ लाख रुपए, दो साल का दो से ढाई लाख रुपए, और कई कोचिंग वाले तो तीन से साढ़े तीन लाख भी लेते हैं। उसके अलावा हॉस्टल का खर्चा, खाने का खर्चा, ट्रैवलिंग का खर्चा, दूसरे एक्सपेंसेस, उसके बाद home sickness, anxiety, fear factor, दस तरह की चीजें होती है। सारी चीजों को आप अवॉइड कर सकते हैं एक हेल्दी एनवायरनमेंट में, अपने पेरेंट्स की निगरानी में, अपने भाई बहन के दोस्तों के साथ रह के पढ़ सकते हैं ऑनलाइन में। तो मेरे लिए तो टेन ऑन टेन पॉइंट जाएंगे ऑनलाइन को। ठीक है, अगली बात पे आते हैं, अगली बात पे आते हैं, डिसाइड योर टीचर्स। आपको अपने टीचर्स डिसाइड करने हैं। सबसे पहले तो एक सेट ऑफ टीचर बहुत प्रॉपर डिसाइड करो। अब टीचर कैसे डिसाइड करें? यार वो सर बोलते बहुत अच्छा है, नहीं, आप लोग, आपको सब्जेक्ट से मतलब होना चाहिए, कौन कितनी अच्छी तरह से बात को प्रस्तुत कर देता है, सिर्फ यही एक पॉइंट नहीं होना चाहिए। यार वो मैम तो दिखती बड़ी अच्छी है तो उनसे मैं पढ़ लेता हूँ, ऐसा नहीं होता। अब सिलेक्शन कैसे होगा? सबसे पहली चीज होती है कॉन्सेप्ट क्लैरिटी। अगर आप किसी लेक्चर में बैठे हो, आपने किसी टीचर से छह लेक्चर अटेंड किए हैं, तो अब आप ये देखो कि वो छह लेक्चर के बाद आपने सीखा क्या है। आप अगर कोई अच्छी क्वालिटी मटेरियल को सॉल्व करने बैठते हो तो आपसे वो बन रहे हैं क्या? फिजिक्स की बात करूं, आपने मुझसे फॉर एग्जांपल जिन बच्चों ने भी बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ा, आप ये देखो कि बेसिक मैथमेटिक्स के सवाल आपसे बन रहे हैं क्या? जब वो सवाल डीपीपी में आपको मिलते हैं आप कर लेते हो क्या? डिफरेंशिएशन आपको समझ में आ गया क्या? समझ में आना तो बहुत ही वेग टर्म है, आपसे डिफरेंशिएशन के सवाल बन रहे हैं क्या, ऐसे जजमेंट किया जाता है। ठीक है, दूसरी चीज रेलिवेंस ऑफ नोट्स। नोट्स क्या होता है ना कि कई बार पुराने पुराने मास्टर पीएचडी करवा देते हैं, लिखवा देते हैं, अपने पूरी आत्मकथा लिखवा देते हैं नोट्स में, और उनका कोई सेंस नहीं होता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। कई बार ऐसा होता है कि टीचर के साथ भी बताता हूं कि टीचर्स में, अब जैसे ऑनलाइन में तो सारे सब्जेक्ट सारे टॉपिक्स खुद ही पढ़ाने पड़ते हैं, लेकिन ऑफलाइन में आज भी क्या होता है ना कि टॉपिक डिसाइडेड होते हैं कि फिजिक्स में फॉर एग्जांपल मैकेनिक्स एक टीचर पढ़ाएगा, थर्मोडायनेमिक्स एक पढ़ाएगा, मॉडर्न फिजिक्स एक पढ़ाएगा। तो आप ये सोचो कि जो टीचर को सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पढ़ाने का, एक ही टॉपिक पढ़ाने का जिम्मा दिया है, मतलब उसने खुद ने चूज किया उस टॉपिक को और उनका काफी ज्यादा उसमें इंटरेस्ट है। तो क्या होता है ना कि जब बहुत ज्यादा इंटरेस्ट वाली चीज पढ़ानी होती है तो इंसान बहुत ज्यादा उसमें घुस जाता है और कई बार इतना ज्यादा उसमें रम जाता है कि ये भूल जाते हैं कि उसका रेलिवेंस कितना है। मान लो कि मुझे काइनेमेटिक्स बहुत ज्यादा अच्छे से आता है, बहुत ज्यादा अच्छे से मतलब दुनिया में सबसे ज्यादा काइनेमेटिक्स मुझे आता है, तो मैं ये चाहूंगा कि मैं ज्यादा से ज्यादा तुम्हारे सामने रख दूं, और रियलिटी ये है कि neet में तो उसमें से एक सवाल आना है। तो क्या इतना सारा जो कंटेंट मिला उसका सेंस भी था? नहीं था। आपको एक बहुत ही रैशनल डिवीजन रखना पड़ेगा। मैं टीचर्स की बात कर रहा हूं कि टीचर जो पढ़ा रहा है आपको नोट्स इस तरह से जज करने चाहिए कि क्या ये neet पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है जो बातें बताई हैं। हमारा काम यहाँ पे पीएचडी करना नहीं है, हमारा काम यहाँ पे नेशनल लेवल की एक एग्जामिनेशन को क्लियर करना है जो आपसे मांगती है concept clarity, solving with accuracy. ठीक है, तो नोट्स बहुत ज्यादा रेलिवेंस होने चाहिए, नोट्स का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है। इस साल मैंने आपको दिखाया कि फिजिक्स के मेरे नोट्स में से 50 में से 49 क्वेश्चंस आए थे। एक डायोड वाला सवाल ऐसा था जो कि नोट्स में एज it is नहीं मिला, वरना बाकी के 49 कॉन्सेप्ट्स एज it is मिले थे 50 में से, और करने तो 45 ही थे, मतलब 100% कंटेंट नोट्स में से आया था। लेकिन इस साल का मैंने चैलेंज दिया है कि एक भी ऐसा कॉन्सेप्ट कितना भी घुमा ले एनटीए, एक भी ऐसा सवाल नहीं बनेगा जो कि नोट्स में ऐसा आपको नहीं मिलेगा। यानी 50 out of 50 question in NEET physics आपको मिलेंगे नोट्स में से। ठीक है, और नोट्स में आपको मिलती है केकेटी। केकेटी क्या है? क्या आपने सवाल सॉल्व किया ढाई मिनट में, और ऐसी ट्रिक्स आपके पास है जिसमें आप 10 से 12 सेकंड में सवाल का सोल्यूशन निकाल सकते हो, आंसर जज कर सकते हो। तो ये चीजें आपको सिर्फ नोट्स में मिलेंगी और नोट्स आपको डेवलप करने पड़ेंगे क्लास में बैठ के। अगली चीज होती है intent of the teacher towards the doubt. अब टीचर बहुत महान है लेकिन वो बच्चे का डाउट ही एंटरटेन नहीं कर रहा है। बच्चे ने डाउट पूछा तो उसने मजाक उड़ा दिया। तो ये इस तरह के टीचर्स का आपको इतना बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि ये बात भी मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। कई टीचर्स का इतने सालों से पढ़ा रहे थे कि उनका इंटरेस्ट खत्म हो गया टीचिंग में। स्टूडेंट जब डाउट पूछने आते थे तो वो कैजुअली ले लेते थे कि ठीक है ना यार, ये तो हो जाएगा, चल जा फिर से कर ले। तो ऐसा नहीं होता है, स्टूडेंट को डेफिनेटली दिक्कत है तभी वो आपसे पूछने आया है, है ना। और डाउट क्लियरिंग एक ऐसा पॉइंट है जो कि आज काफी ज्यादा मिसिंग है, और सिर्फ अनअकैडमी के ऐप में ये फीचर है जिसमें कि student one on one discuss कर सकता है डाउट्स। ये बात हार्श रियलिटी है कि पूरी इंडस्ट्री में, ऑफलाइन में तो डाउट्स भूल ही जाओ, है ना, बहुत अलग सेक्टर होता है उसका। ऑनलाइन में भी बात करूं so Unacademy is the only platform जहां पे कि हैंड रेस करके वन ऑन वन आप डाउट डिस्कस कर सकते हैं टीचर से, और ये रिवॉल्यूशनरी फीचर है क्योंकि इससे स्टूडेंट्स का सेटिस्फैक्शन रेशो नेक्स्ट लेवल पहुंचता है। तो ये चीजों का आपको ध्यान रखना है टीचर डिसाइड करते समय। टीचर डिसाइड कर लिया, बस इसके बाद टीचर पे छोड़ दो सब, वो आपसे अपना काम करवा लेगा, खत्म बात। ठीक है, दिमाग लगाना है टीचर डिसाइड करने में, उसके बाद दिमाग नहीं लगाना, उसके बाद उनकी बातों पे दिमाग नहीं लगाना। टीचर ने बोला कि ये करो, तब दिमाग लगा रहे हो, अरे यार ये करें कि नहीं करें, अरे बोल दिया करो तो करो, बात खत्म। ठीक है, चलो इसके बाद तीसरी स्टेप होती है मटेरियल एंड बुक्स। देखो पहली बात, एक अच्छा मटेरियल, एक अच्छी बुक सफिशिएंट होती है आपकी एग्जाम को क्लियर करवाने के लिए। So one book n number of times is much better than n books one time. समझे? आपने आज एक किताब करी, आपको इतना मजा नहीं आया, आपने दूसरी करी, फिर आपने तीसरा के लिए कोई दूसरा किताब ले ली, आपने नोट्स उठाए एक टीचर के, आपको लगा कि चलो ये यहाँ से कर लेता हूँ, वो वहां से कर लूंगा, ये यहाँ से कर लूंगा, काम नहीं बनेगा। नोट्स की बात करूं तो मेरे जो नोट्स होते हैं, H C Verma, D C Pandey, N C E R T, Kota के जितने बढ़िया वाले कोचिंग्स हैं उनका क्रक्स और मेरे खुद के पिछले 12 साल के एक्सपीरियंस, ये सब कंबाइन करके मैं आपको नोट्स बनवाता हूं और वो नोट्स मोर देन सफिशिएंट हैं neet के लिए, ठीक है। क्योंकि 12 साल में जे डबल ई neet दोनों में इतना मैंने पढ़ा लिया है कि मुझे पता है एनटीए कहाँ तक सोच सकता है और खास करके neet में कितनी लिमिटेशन है उनके थॉट लेवल की, ठीक है, तो उसके बाहर नहीं जाएगा। अगली चीज रियलिस्टिक लेवल। अब जैसे क्या होता है ना कि यार स्पेशली टेस्ट में बच्चे ज्वाइन कर लेते हैं कि अरे सर उस कोचिंग का टेस्ट ज्वाइन किया हमने और सवाल ऐसे हाई फाई आ रहे हैं जो कि कभी जीवन में देखने को नहीं मिलेंगे, यहाँ के सवाल पूछ रहे हैं, neet यहाँ पूछ रहा है, है ना, तो इससे हमको लगता है कि अरे हमारी तैयारी बहुत अलग लेवल पे चल रही है, लेकिन बच्चा डिमोटिवेट होके सोचता है कि अब तो अगले ही साल करूंगा मैं। इसलिए टेस्ट बहुत ही रियलिस्टिक होने चाहिए, टेस्ट सीरीज बहुत रियलिस्टिक होनी चाहिए। मैं टेस्ट सीरीज डेवलप कर रहा हूं, एट the moment develop नहीं है तो अभी मैं सजेस्ट करूंगा कि आप किसी भी अच्छी टेस्ट सीरीज को फॉलो करें, लेकिन, लेकिन आने वाले 6 से 8 महीने में पूरी टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए वीकली टेस्ट, मंथली टेस्ट और जितने भी मतलब इंपॉर्टेंट टॉपिक वाइज टेस्ट है वो सारे मैं डेवलप करके रखूंगा और आपके लिए जो है अवेलेबल करवाऊंगा। अवॉइड रैंडम चूजिंग। क्या होता है ना कि बच्चे आ जाते हैं, अरे वो तू तो ये किताब कर ले, मैंने करी, इसमें बहुत बढ़िया नॉलेज दिया हुआ है, ये कर ले, इसमें बढ़िया सवाल है। तो इन चीजों को अवॉइड करना है आपको, सिर्फ अपने खुद के जजमेंट, अपने खुद के बुद्धि और विवेक के इस्तेमाल से ये सारे डिसीजंस लेने हैं। और इसके बाद आता है आखिरी point, study place and daily routine. यार देखो आप कहाँ पढ़ रहे हो और आप डेली डेली क्या कर रहे हो, ये बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि जितने बड़े काम होते हैं उनकी सफलता का राज उनके छोटे छोटे जो डेली आप लोग काम करते हो ना उसमें छुपे होते हैं। एनर्जेटिक एटमॉस्फेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो ये मेरी वर्क प्लेस है, यहाँ पे वर्क प्लेस में कचरा पड़ा हुआ है, यहाँ पे बिस्तर पड़ा हुआ है, मैं लेट के पढ़ रहा हूँ, है ना, और वाइब एकदम खराब है, लाइट प्रॉपर नहीं जल रही है, हवा नहीं आ रही है, तो इस तरह के एटमॉस्फेयर में आप लोग उतना प्रोडक्टिव काम नहीं कर पाओगे, डल हो जाओगे, डिप्रेस हो जाओगे। दूसरी चीज, मोस्ट एफिशिएंट टाइम स्लॉट्स। अब आपको मालूम है कि आपसे रात को नहीं पढ़ता बनता, या आपको मालूम है आपके आपसे सुबह नहीं पढ़ते बनता, तो ये तो आपको खुद को अपनी बॉडी क्लॉक सेट करनी है, या अपने पढ़ाई के टाइम टेबल को उसके अकॉर्डिंग सेट करो। अब जैसे कई बच्चों को मालूम होता है कि दोपहर में हम खा पी के बैठते हैं पढ़ने, हमको नींद आ जाती है, तो मत पढ़ो उस समय पे, उस समय पे कुछ और करो। आपको उस सब्जेक्ट को सबसे ज्यादा एफिशिएंट टाइम स्लॉट देना है जिसमें आपको सबसे ज्यादा दिक्कत है।
तीसरी चीज, daily training on your health. जब मैं हेल्थ कहता हूं तो यहाँ पे तीन एस्पेक्ट है, मेंटल, फिजिकल और स्पिरिचुअल हेल्थ। मेंटल हेल्थ के लिए आपको क्या करना है? मेंटल हेल्थ के लिए मतलब मैं कोई साधु महात्मा नहीं हूं, आपको जो भी टिप्स मिलते हैं मेंटल हेल्थ पे मिलते रहते हैं, कई लोग वीडियो बनाते हैं, किसी भी अच्छे टिप को फॉलो कर लो। फिजिकल हेल्थ के बारे में मैं बता सकता हूं कि आपको क्या करना है। फिजिकल हेल्थ के लिए आप लोग रनिंग करो, सबसे सिंपल और सबसे अच्छी चीज बता रहा हूं, रनिंग करो, धूप में भागने निकलो, शाम को भागने निकलो। रनिंग देखो, अच्छी चीजों का कोई गलत टाइम नहीं होता। ये सबसे बड़ा मिथ है कि हम लोग सुबह करेंगे, है ना, सुबह नहीं उठ पाए तो नहीं करेंगे, मोटे हो जाएंगे, अनफिट हो जाएंगे। कभी भी करो, लेकिन करो। रनिंग करो, स्किपिंग करो, जॉगिंग करो, डांस करो, क्रिकेट खेलो, फुटबॉल खेलो। जिम मत करो, जिम करोगे बॉडी में बहुत ज़्यादा सोरनेस आती है, नींद आती है, थकान होती है, जिम विम मत करो अभी, वेट ट्रेनिंग अवॉइड करो। कार्डियोवास्कुलर एक्टिविटीज करो, आपका लिवर, आपके लंग्स, आपका दिमाग बहुत ज़्यादा एक्टिव होगा, ब्लड फ्लो सही रहेगा, एनर्जेटिक रहेगी बॉडी, एफिशिएंसी बढ़ेगी। और स्पिरिचुअल हेल्थ फिर से मैं बताऊंगा नहीं इसके बारे में, ये आप लोग खुद सर्च करो क्या कर सकते हो स्पिरिचुअल हेल्थ के बारे में। सबकी स्पिरिचुअलिटी के तरीके अलग होते हैं, तो ये आप खुद फिगर आउट करो, लेकिन ये तीनों एस्पेक्ट्स पे आपको ध्यान देना चाहिए, ठीक। अब जैसे मेरा बताऊं तो मैं कुछ अच्छे लोगों को सुन लेता हूं, कुछ अच्छी चीज़ें रीड कर लेता हूँ, रीड तो नहीं करता हूँ, कुछ अच्छे लोगों को सुन लेता हूँ, और ट्रैवल वगैरह करो, अच्छी जगहों पे जाओ, नेचर के पास जाओ, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे थॉट्स आते हैं। और मेरे लिए तो मतलब यही स्पिरिचुअलिटी, आप अपनी स्पिरिचुअलिटी ढूंढो, ये चीज़ों पे आपको ध्यान देना है। लेकिन अगर इन तीनों चीज़ों पे आप ध्यान नहीं दे रहे हो, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो, ठीक है, इन तीनों चीज़ों पे ध्यान दोगे तो डेफिनेटली आपकी हेल्थ, ओवरऑल हेल्थ सही रहेगी और आप बाकी स्टेप्स पे ज़्यादा अच्छे से ध्यान दे पाओगे। सो that's it. अब हम लोग बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण बात की, कि ये सारी चीज़ें जो जो मैंने बातें बताई, मेंटोर्स, टीचर्स, बुक्स, मटेरियल, जितने पॉइंट मैंने बताए वो आपको कहाँ मिल रहे हैं? वो आपको मिल रहे हैं इस ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म पे और सिर्फ फाइव ट्रिपल नाइन में। अब ये प्राइस पहले से थोड़ा सा बढ़ चुका है, दो चार सौ रुपए, लेकिन ये और बढ़ने वाला है, तो लिमिटेड टाइम ऑफर है, इसका फायदा उठाओ। आप नहीं उठाओगे कोई और उठाएगा और फिर वही है कि आप पीछे रह जाओगे, है ना। मतलब आप जो है जितने कम दाम में जो चीज़ें मिल रही हैं उसका फ़ायदा उठाना चाहिए, और अगर आप इसका फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हो तो फिर आप लोग जो है अपने पेरेंट्स का पैसा बर्बाद कर रहे हो, ठीक है, इन शॉर्ट। अगली चीज़ प्लस के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, देखो दो चीज़ें हैं, प्लस और आइकॉनिक। प्लस मतलब कि पूरे ऐप का सब्सक्रिप्शन, जिस तरह से किसी जो ऐप्स होते हैं ना अपने जिसमें वेब सीरीज वगैरह देखते हैं, उनमें अगर आप जाते हो तो आपको एन नंबर ऑफ चीज़ें मिल जाती हैं कि चलो मैं ये भी देख सकता हूँ, ये भी देख सकता हूँ, ये भी एक्सेस कर सकता हूँ। इसी तरह से प्लस में आपको करीबन 20 बेहतरीन टीचर्स का कंटेंट मिल रहा है, 6 टीम मिल रही है, और आपको ये फ्रीडम मिल रही है कि आप किसी भी टीम में से किसी भी टीचर से पढ़ सकते हो।
और आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो, सबसे भी पढ़ सकते हो, है ना, लेकिन करना नहीं है, एक टीम से एक टीचर से अच्छे से पढ़ो, that sufficient. Apart from that live multiple batches, crash course, जब क्रैश कोर्स आएगा वो भी फ्री होगा प्लस के बच्चों के लिए। आइकॉनिक का क्या बेनिफिट है, आइकॉनिक में आपको hard copy of material and books भी मिल जाती है, तो पर्सनली मैं सजेस्ट करूंगा कि आइकॉनिक लो, क्योंकि आपके सामने किताब होगी, किताब होगी तो आप लोग सवाल वगैरह करने में आसानी होगी। डेढ़ लाख घंटे का रिकॉर्डेड कंटेंट, पैंतीस हजार सवाल, access to the test series, live doubt solving and post class doubt solving, सबसे revolutionary feature. Comprehensive digital notes, Kota के टीचर्स के पूरा स्टडी मटेरियल, उनके लाइव लेक्चर्स, उनके रिकॉर्डेड लेक्चर्स और उनके द्वारा स्टडी टिप्स, ये सारी चीजें आपको मिल रही हैं। और किस प्राइस में मिल रही हैं, मैंने अभी अभी बताया, इस प्राइस में मिल रही हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को, अगर आप लोगों को इसी प्राइस में ये सब्सक्रिप्शन लेना है, देखो क्या होगा कि जब आप उस पे जाओगे ऐप पे तो ये प्राइस ज्यादा दिखाएगा। बच्चे स्क्रीनशॉट भेजते हैं कि सर ये आपने तो बताया फाइव ट्रिपल नाइन, लेकिन वहां पे ये दिखा रहा है ग्यारह हजार या बारह हजार। आपको वहां पे कोड यूज करना होता है, कोड यूज करना है आपको के के लाइव। आप इस कोड को यूज करोगे तो इसके दो बेनिफिट्स हैं। पहला बेनिफिट ये है कि जो प्राइस है जो कि ऐप पे डबल दिखा रहा है वो सीधे आधा हो जाएगा, और दूसरा बेनिफिट कि यहां से आप पहुंच जाओगे एक बहुत ही प्यारे मेंटोरशिप ग्रुप में जो कि मेरा खुद का है, के के मेंटोरशिप ग्रुप। डायरेक्टली आप यहाँ पे से लिंक से पहुंच जाओगे, ठीक है। तो ये कोड यूज करो और एंजॉय करो, मजे करो, मजे से तैयारी करो। ये बेहतरीन वाले टीचर्स आपको मिल रहे हैं। स्पार्टन्स बैच है, इस तरह से कुल मिला के पांच बैचेस और मिल रहे हैं। सबसे सबसे कड़क वाले टीचर्स आपको मिल रहे हैं। मैं खुद के के sir, A K M sir, S K C sir, Chani ma'am, Ramesh Sharda sir, इतने बढ़िया वाले टीचर्स, और अनमोल सर, ये सारे टीचर्स आपको मिल रहे हैं इस स्पार्टन बैच में। और ऐसी कुल मिला के पांच बैचेस और हैं, ठीक है। I hope कि ये बात क्लियर है, क्योंकि देखो ये इतना समझाना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि बच्चों को काफी ज्यादा कंफ्यूजन है इन चीजों को लेके। कई बच्चे बोलते हैं कि पांच हजार पांच सौ रुपए जो है महीने का प्राइस है, महीने का नहीं साल का प्राइस है ये। कई बोलते हैं कि एक बैच का प्राइस है, बाकी सबके अलग प्राइस है। सारी बैचेस, सारा कंटेंट सब मिल रहा है इस प्राइस में। I hope that I am very clear with this, okay. और अभी अगर आप लेते हो तो एक चीज और फ्री मिल रही है। ये जितने टीचर्स जो अभी कई कई टीचर्स इनमें से इस प्लेटफॉर्म पे हैं, कई अभी नहीं भी हैं, इन सब के भी लेक्चर्स आपको मिलते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो, ठीक है। सो निम्बस बैच के बारे में बताता हूँ। निम्बस बैच भी शुरू हो चुकी है, ये इसका प्राइस है, ये बहुत बेहतरीन वाले टीचर्स हैं आपके सामने। आइकॉनिक लेना है तो आइकॉनिक का प्राइस डेफिनेटली थोड़ा ज्यादा है, ये दो साल का प्राइस है, ग्यारहवीं के बच्चों की बैच है निम्बस, जो कि दो हज़ार छब्बीस में देंगे। Okay, so this was regarding the discussion. तैयारी शुरू कर दो, वेट मत करो, किसी चीज का इंतजार अब आपको नहीं करना है, शुरू हो जाओ और रुकना नहीं है जब तक कि आप मेडिकल कॉलेज में नहीं पहुंच जाओ। Okay, good bye, thank you, love you all.